चीन के बाद अब भारत में भी बिजली संकट गहराता नजर आ रहा है। दिल्ली में ब्लैकआउट की चेतावनी जारी कर दी गई है तो उत्तर प्रदेश में आठ संयंत्र अस्थायी तौर पर ठप हो गए हैं। पंजाब और आंध्र प्रदेश में पावर प्लांट में कोयले की कमी जाहिर की है। ऐसे में केंद्र के सामने राज्यों की मांग को पूरा करना एक चुनौती बन गया है। केंद्र सरकार ने कहा है कि ऊर्जा मंत्रालय के नेतृत्व में सप्ताह में दो बार कोयले के स्टॉक की समीक्षा की जा रही है। उधर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि अगर केंद्र जल्द से जल्द जरूरी कदम नहीं उठाता है तो राजधानी को बिजली संकट का सामना करना पड़ सकता है। केजरीवाल ने केंद्र को लिखा है कि कोयले से चलने वाला 135 संयंत्रों में से आधे से अधिक के पास केवल तीन दिन का कोयला बचा है। ये संयंत्र देश को आधे से ज़्यादा बिजली आपूर्ति करते हैं। ऊर्जा मंत्रालय ने बताया कि कोरोना से जूझती अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए बड़ी मात्रा में फैक्ट्रियों व कंपनियों को संचालित किया गया। इससे बिजली की मांग और खपत बढ़ती चली गई। देश में बिजली की दैनिक खपत बढ़कर चार अरब यूनिट हो गई। यह मांग पैंसठ से सत्तर प्रतिशत कोयले से चलने वाले संयंत्रों से पूरी की जा रही है। 2019 में अगस्त सितंबर महीने में देश में 106.6 बिलियन यूनिट की खपत की, जो 2021 तक बढ़कर 124.2 बिलियन यूनिट हो गई। मंत्रालय की ओर से बताया गया है कि बाहर से आयात होने वाले कोयले के दाम सितंबर अक्टूबर में 160 डॉलर प्रति टन हो गए, जो मार्च में 60 डॉलर प्रति टन थे। अचानक से दाम बढ़ने के कारण बाहर से आयात होने वाले कोयले में कमी आई और घरेलू कोयले पर निर्भरता बढ़ती चली गई। इस कारण आयातित कोयले से बिजली उत्पादन में तैंतालीस दशमलव छः प्रतिशत की कमी आई। अप्रैल से सितंबर के बीच घरेलू कोयले की मांग सत्रह दशमलव चार मैट्रिक टन बढ़ गई।